नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल MASTERMIND पे। आइए हम लोग साथियों शुरू करते हैं पांच विकल्पों वाला जो है प्रैक्टिस set BPSC teacher हेतु। पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पे है, कहा जा रहा है कि विश्व जो है जैविक विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जैविक विविधता दिवस जो है कब मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा 22 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो। दो में क्या कहा जा रहा है कि कब जो है जब सूर्य पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर पहुंचता है तो इसे क्या कहते हैं? जब हमारी पृथ्वी से जो है जब सूर्य पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर पहुंच जाता है तो उसे हम लोग संक्रांति के रूप में जानते हैं। क्या चीज़ के रूप में जानते हैं? तो संक्रांति के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन में। तीन में क्या कही जा रही है कि इनमें से जो है कौन पादप वृद्धि हार्मोन नहीं है? ध्यान रखिएगा, कौन कह रहा है कि पादप वृद्धि हार्मोन नहीं है। चार दिया हार्मोन, इसमें कौन पादप के वृद्धि के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए एबिसिक क्या है? एसिड है। ये क्या है? अम्ल है। एबिसिक क्या है? ये अम्ल है। ये जो है पादप के वृद्धि हार्मोन नहीं है, लेकिन ऑक्सिन और साइटोकाइनिन और जिब्रेलिन ए हार्मोन है। तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, एबिसिक एसिड ये पादप वृद्धि हार्मोन नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार को। चार में क्या कहा जा रहा है कि भारत में पहला कीट संग्रहालय किस राज्य में खोला गया है? तो भारत में पहला कीट संग्रहालय जो है ये कहाँ खोला गया है? तमिलनाडु में खोला गया है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो धार्मिक स्थल गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है, कौन है? तो देखिए मथुरा नहीं है, लेकिन इलाहाबाद है गंगा नदी के तट पे, और हरिद्वार है और वाराणसी भी है, लेकिन मथुरा नहीं, इसको ध्यान रखिएगा, ये गंगा के तट पे नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः। छः में क्या कही जा रही है कि वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, ग्लोबल जो है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट जो है ये किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा तैयार किया जाता है, इसको ध्यान रखिए, किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा तैयार किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात। सात में क्या कहा जा रहा है कि भारतीय संविधान को मौलिक अधिकार किस संविधान से ग्रहित किए गए हैं? भारतीय संविधान के जो है मौलिक अधिकार किस संविधान से लिया गया है, ये पूछा जा रहा है। तो कहाँ से लिया गया है मौलिक अधिकार? कहाँ से? अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ध्यान रखिएगा। मौलिक अधिकार कहाँ लिया गया भारतीय संविधान में? तो अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में क्या कहा जा रहा है कि नवीनतम जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य कौन है? तो नवीनतम जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य ये कौन है? तो ये जो है आपका बिहार हो जाएगा। कौन है? बिहार, जहाँ पर जो है कम लोग साक्षर है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, एशिया की महान नदी मेकांग डैश डैश देश से होकर नहीं गुजरती, यानी कि एशिया की जो महान नदी मेकांग है ये किससे होकर नहीं गुजरती है? तो ये जो है मलेशिया से होकर नहीं गुजरती है। कहाँ से? मलेशिया से होकर नहीं गुजरती है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस। दस में क्या कहा जा रहा है कि साइमन कमीशन ने किस दौरान भारत भ्रमण किया? तो साइमन कमीशन ने जो है असहयोग आंदोलन के दौरान भारत भ्रमण करने का काम किया था। कब? तो असहयोग आंदोलन के दौरान जो है भारत भ्रमण करने का काम किया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में क्या कहा जा रहा है कि लोकसभा सत्र कम से कम कितना होता है? तो लोकसभा सत्र जो है कम से कम जो है दो बार होता है, इसको ध्यान रखिए। कितना होता है? दो बार होता है। कितना होता है? दो बार होता है। क्वेश्चन नंबर बारह को देखेंगे। बारह में क्या कहा जा रहा है कि पृथ्वी की सतह की संरचना में ऑक्सीजन की प्रतिशतता कितनी होती है? तो पृथ्वी की सतह की संरचना में ऑक्सीजन की प्रतिशतता जो है ये कितनी होती है? तो ये छियालीस दशमलव छः प्रतिशत होती है। कितनी होती है? छियालीस दशमलव छः प्रतिशत होती है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह, गांधी जी का जन्म स्थान पूछा जा रहा है, बताएंगे आप लोग कहाँ है? सब लोग जानते हैं, आप लोग बता दीजिए इसका। तो गांधी जी का जो है जन्म स्थान कहाँ है? तो ये पोरबंदर में है। कहाँ है? पोरबंदर में है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है पदार्थ विद्युतीय चुंबक बनाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो विद्युतीय चुंबक बनाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कौन है? तो सॉफ्ट आयरन है। कौन है? सॉफ्ट आयरन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गांधी ने दांडी अभियान आरंभ किया था। कहाँ से आरंभ किया था गांधी ने दांडी अभियान? वो तो सब लोग जानते हैं, कहाँ से किए थे बताइए। तो ये जो है नमक कानून को भंग करने के लिए कहाँ से किए थे? गुजरात से किए थे। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह, कहा जा रहा है कि रात के समय पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए, सलाह दी जाती है क्योंकि छोड़ते हैं पेड़। तो पेड़ क्या छोड़ते हैं? पेड़ जो है कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो इसलिए पेड़ के नीचे रात में नहीं सोना चाहिए। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में क्या कहा जा रहा है कि अमोनिया के उत्पादन में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो अमोनिया के उत्पादन में जो है प्रयुक्त होने वाला गैस कौन है? नाइट्रोजन है या ऑक्सीजन है या नाइट्रिक एसिड है या नाइट्रोजन मीथेन है या नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है। तो अमोनिया के उत्पादन में जो है प्रयुक्त होने वाला गैस कौन है? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन होता है, इसको ध्यान रखिएगा, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह, ताप देने पर जो है ठोस पदार्थ के सीधे गैस रूप में बदल जाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जब ताप दीजिएगा किसी ठोस पदार्थ में तो गैस रूप में जो है बदल जाएगा, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को हम लोग जो है क्या बोलते हैं? ऊर्ध्वपातन बोलते हैं, यानी कि सब्लिमेशन बोलते हैं इंग्लिश में। क्या बोलते हैं? ऊर्ध्वपातन। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पंचवर्षीय योजना से कहा जा रहा है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? तो प्रथम जो है पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य जो है क्या था? तो सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं में सहित कृषि का विकास करना था। सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं सहित जो है कृषि का विकास करने का काम था। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस। बीस में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन किसने जो है दो जो है विभिन्न क्षेत्रों में विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है? रसेल हल्सले या पोल बैर ने या मैडम क्यूरी ने या डेविड जी ने। तो कौन ऐसा व्यक्ति है जो दो क्षेत्रों में जो है विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने का काम किया है? तो कौन है? तो मैडम क्यूरी जो है दो क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार इनको मिला हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में क्या कहा जा रहा है कि बजरंग पुनिया का संबंध किस खेल से है? तो बजरंग पुनिया का संबंध किस खेल से है? तो कुश्ती से, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बाईस। बाईस में क्या कहा जा रहा है कि जनता पार्टी के शासन काल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो उस जनता पार्टी के शासन के काल के दौरान जो है भारत के राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी जी थे। कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी जी थे। क्वेश्चन नंबर तेईस को बनाइए। पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कौन है? तो पृथ्वी का जो है प्राकृतिक उपग्रह कौन है? तो चंद्रमा है, इसको ध्यान रखिए। कौन होता है? चंद्रमा होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस को बनाइए। चौबीस में क्या कहा जा रहा है कि जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक ही स्थापना में करने में निहित है? तो किसमें जो है निहित है? तो जीवमंडल के निश्चय रिजर्व के स्थापना करने में निहित है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है जे जे थॉम्सन ने किया था, इसको ध्यान रखिएगा। कौन किया था? जे जे थॉम्सन ने किया था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस को बनाइए। छब्बीस में क्या कहा जा रहा है कि ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन फ्लड जो है दूध उत्पादन से संबंधित है, बाढ़ उत्पादन नहीं मार दीजिएगा। क्या चीज़ से है? दूध उत्पादन में जो है ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को बनाइए। सत्ताईस में क्या कहा जा रहा है कि चक्रवात में हवा किस तरफ से आता है? तो चक्रवात जो होता है उसमें हवा जो है बाहर की ओर आता है, बाहर की ओर से आता है। चक्रवात में हवा कहाँ से आता है? तो बाहर की ओर से आएगा चक्रवात में, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, इसमें क्या कही जा रही है कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। कौन जो है मौलिक अधिकार ये नहीं है पूछा जा रहा है। तो समता का अधिकार या समान कार्य के लिए समान वेतन या शोषण के विरुद्ध अधिकार या धार्मिक कार्य के प्रति स्वतंत्रता, तो कौन जो है मौलिक आपका अधिकार नहीं है इसमें। तो मौलिक अधिकार आपका जो है समान कार्य के लिए समान वेतन ये नहीं है। कौन नहीं है? ये नहीं है, लेकिन बाकी सब है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस को बनाइए। इसमें क्या कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था? तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना जो है सचिंद्र नाथ सन्याल ने किया था, एच आर ए का। आगे हम लोग देखेंगे क्या है एच आर ए का, यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना सचिंद्र सन्याल ने किया था। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तीस को देखेंगे, कायाकल्प पुरस्कार की शुरुआत किस क्षेत्र में की गई है? तो कायाकल्प पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है भैया? तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में दिया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा, स्वास्थ्य के क्षेत्र में दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस को बनाइए। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, यह सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है सबसे पहले जो प्रतिपादित जो है कोपरनिकस ने किया था, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस।
एंटीसोल क्या है? तो एंटीसोल जो है ये क्या है? जलोढ़ मिट्टी को हम लोग क्या बोलते हैं? एंटीसोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटीसोल बोलते हैं। आगे देखेंगे, कहा रहा है कि होंडुरास की राजधानी कहाँ है? तो होंडुरास की राजधानी कहाँ है? राबोत है या किंशासा है या आकरा है या तगुसिगल्पा है? तो होंडुरास की राजधानी जो है तगुसिगल्पा, इसको ध्यान रखिए कहाँ है? तगुसिगल्पा है होंडुरास की राजधानी। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस। चौंतीस में क्या कहा जा रहा है कि किसी वस्तु का संवेग, किसी वस्तु का संवेग किस पर निर्भर करता है? तो किसी वस्तु का संवेग जो उसके द्रव्यमान पर निर्भर करेगा या द्रव्यमान के वेग दोनों पर, या वेग पर या वेग पर निर्भर नहीं कर सकता है। तो किस पर निर्भर करता है? तो वेग पर निर्भर नहीं, सॉरी द्रव, किसी वस्तु का संवेग जो है किस पर निर्भर करता है? तो द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है, इसको ध्यान रखिएगा। किसी वस्तु का द्रव्यमान जो है, किसी वस्तु का संवेग जो है उसके द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसको एक बार फिर से कर देते हैं, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, द्रव्यमान और वेग दोनों पर। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस में क्या कहा जा रहा है कि साढ़े बारह परसेंट को किस भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है? तो साढ़े बारह परसेंट को लिखिएगा तो क्या हो जाएगा, पच्चीस बटा दो मैंने परसेंटेज साढ़े बारह परसेंट गुने सौ कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक बटा आठ आएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में क्या कहा जा रहा है कि एक वस्तु को जो है बीस परसेंट वृद्धि करने पर तथा दस परसेंट की हानि पर हानि करने पर जो है लाभ क्या होगा। तो इसका ये भी फार्मूला पर डाल के निकाल लीजिएगा। तो बीस परसेंट वृद्धि कर रहा है माइनस जो है दस प्रतिशत हानि हो रहा है और प्लस माइनस माइनस और क्या हो जाएगा बीस गुने दस बटा में हंड्रेड। तो कैलकुलेशन कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, आठ परसेंट आएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस को बनाते हैं। इसमें क्या कहा जा रहा है कि सुरेश ने एक गाय इतना रुपये में बेचा और इतना परसेंट लाभ हुआ, तो बताइए कि सुरेश ने गाय को कितना में खरीदा था। तो गाय जो है सुरेश जो है कितना में बेचता है, तो अस्सी रुपये में बेचता है और उससे बीस परसेंट के लाभ होता है, ठीक है। तब पूछा जा रहा है कि बताइए कि सुरेश ने गाय को कितना में खरीदा था, तो इसको निकालिएगा तो क्या आएगा, इसका जो है सीपी निकालिए कॉस्ट प्राइस, तो क्या आ जाएगा पंद्रह सौ आ जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में क्या कहा जा रहा है कि पंद्रह लड़कों का औसत भार छप्पन के जी है और जो है बारह लड़कों का औसत भार पैंतालीस के जी है। सभी लड़कों और लड़कियों का औसत भार कितना होगा? तो पंद्रह गुने छप्पन कीजिएगा प्लस जो है बारह गुने पैंतालीस कीजिएगा और बट्टा में जो है टोटल लड़का लड़की कर लीजिएगा, यानी कि पंद्रह प्लस बारह, तो क्या आ जाएगा सत्ताईस, और दोनों को जोड़ दीजिएगा तो आपको जो है आठ सौ चालीस और प्लस पाँच सौ चालीस कितना हो जाएगा बताइए, तेरह सौ अस्सी बटा में सात, इसको घटाइएगा तो क्या हो जाएगा इक्यावन। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस। इसमें क्या कहा जा रहा है कि कोई वस्तु पंद्रह प्रतिशत लाभ के बदले यदि बीस प्रतिशत हानि पर बेची जाती है तो सात सात सौ सत्तर रुपये कम प्राप्त होता है। तो बताया कि दुकानदार ने उस वस्तु को कितना में खरीदा था।
यानी कि इसके कहने का मतलब है कोई वस्तु और बेचता तो पंद्रह परसेंट उसको लाभ मिलता है, लेकिन वो पंद्रह बीस परसेंट हानि पर ही बेच देता है, उसे सात सौ सत्तर रुपये प्राप्त होता है। तो बताया कि दुकानदार ने उस वस्तु को कितना में खरीदा था। तो वही फार्मूला डालना है, ये भी फार्मूला, ये भी फार्मूला डालना है, तो क्या हो जाएगा, इसको डालिएगा ये भी फार्मूला पर। तो देखिए यहाँ पे तो कैलकुलेशन के लिए दिक्कत होता है। देखिए पंद्रह प्रतिशत फिर क्या कह रहा है माइनस बीस प्रतिशत प्लस माइनस माइनस, ठीक है, लेकिन यहाँ पे प्लस माइनस माइनस नहीं करना है, बराबर जो है कितना सात सौ सत्तर कर देना है। कितना कर देना है, सात सौ सत्तर रुपये कम प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो अब जो है ये टोटल कितना में रहेगा, परसेंटेज में रहेगा, ठीक है ना। तो सौ परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा भैया बताइए, हंड्रेड परसेंट सात सौ सत्तर बट्टा में ये क्या हो जाएगा, जोड़ दीजिएगा तो क्या हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा। तो सात सौ सत्तर बट्टा में पैंतीस गुना सौ कीजिएगा तो क्या हो जाएगा बाईस सौ आंसर आ जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस को। चालीस में क्या कही जा रही है कि एक जो है छात्र परीक्षा में पच्चीस पच्चीस अंक प्राप्त करता है और पंद्रह अंक से फेल हो जाता है, जबकि उसका उत्तीर्ण जबकि उसका उत्तीर्णांक जो है बीस परसेंट है, तो उसका पूर्णांक कितना है। तो देखिए तो जो है उत्तीर्णांक उसका बीस प्रतिशत है, यानी कि उत्तीर्णांक पच्चीस जो है प्लस पंद्रह क्या हो जाएगा चालीस हो जाएगा, लेकिन बीस प्रतिशत बराबर क्या दे रखा है चालीस प्रतिशत, और संड हंड्रेड परसेंट पर जब निकालिएगा तो दो सौ आएगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। वहीं पूछ रहा है कि उसका पूर्णांक कितना था, उसका पूर्णांक दो सौ था। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकतालीस। एक बगीचे में सेब के पेड़ों की संख्या का आम के पेड़ों की संख्या का क्रमशः पाँच अनुपात छः है। यदि पेड़ों की कुल संख्या एक सौ इक्कीस है तो बगीचे में सेब के कितने पेड़ हैं। देखिए सेब के पेड़ों की संख्या कितना है तो पाँच और गुने एक एक सौ इक्कीस, ठीक है ना। अब कहा जा रहा है कि तो बगीचे में सेब के पेड़ों की संख्या कितनी है, तो टोटल निकाल लेंगे ग्यारह में तो क्या हो जाएगा पाँच गुने एक सौ इक्कीस बट्टा में टोटल पाँच और छः मिलके ग्यारह, तो इसको काटेंगे तो क्या हो जाएगा ग्यारह ग्यारह पच्चीस पचपन हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में क्या कहा जा रहा है कि एक नाविक धारा की दिशा में बाईस किलोमीटर प्रति घंटा से गति कर रहा है, अब विपरीत दिशा में जो है सोलह किलोमीटर से नाव चला सकता है, तो धारा की गति क्या है। तो इस संबंध में क्या होता है, धारा की गति निकालने के लिए अनुप्रवाह में जो चाल माइनस जो है उधर प्रवाह में चाल, तो बाईस माइनस सोलह को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा छः और बट्टा में दो। इसका फार्मूला होता है कि अनुप्रवाह में चाल माइनस उधर प्रवाह में चाल माइनस बटा में टू, तो क्या आ जाएगा छः बटा में दो, यानी कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलेगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। तैंतालीस में क्या कहा जा रहा है कि एक वस्तु के निर्माण करने में सामग्री, श्रम और ऊपरी व्यय का अनुपात इतना अनुपात में विभाजित किया गया है। यदि सामग्री का लागत इतना रुपया है तो उस वस्तु की लागत क्या होगा। देखिए टोटल अनुपात जो है तीन अनुपात चार अनुपात एक में है और जो है सामग्री जो है आपका तीन होगा, समझे। तो क्या हो जाएगा, तीन बट्टा में जो है इसको जोड़िएगा तो चार तीन सात एक आठ, मान लेते हैं उस जो है सामग्री का लागत एक्स है, एक्स रुपया है, बट्टा में जो है सामग्री का जो है मूल्य क्या हो जाएगा पैंतालीस बट्टा में टू, इसको कटाइएगा, कटाने के बाद जो है आंसर इसका जो है लगभग आपको साठ रुपये में आता है। कैलकुलेटिव यहाँ पे दिक्कत होता है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौवालीस, कहा जा रहा है कि एक दुकानदार ने अपना इतना रुपये में बेचा अपना सामान, यदि लाभ प्रतिशत हो तो उस बराबर लागू उसके लाभ का प्रतिशत समान लागत के बराबर हो तो लागत मूल्य क्या था, यानी कि उसका जो है लागत मूल्य निकालना है। तो उसका लागत मूल्य मान लेते हैं हम लोग एक सौ रुपया था, तो कह रहा है कि पचहत्तर रुपये में बेचता है अपने सामान दुकानदार, और जो है तो उसको जो है प्रतिशत उसके लाभ का प्रतिशत समान लागत के बराबर होता है। तो देखिए तो क्या हो जाएगा, एक्स गुने हंड्रेड रुपया प्लस एक्स बटा में क्या हो जाएगा हंड्रेड, और उसका लागत कितना है पचहत्तर, इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो इसका आंसर लगभग जो है कितना आ जाएगा पचास रुपया। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को बनाते हैं। हमारे संविधान में यहाँ से जीके देखेंगे, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस संविधान से ली गई है? तो हमारे संविधान में जो है न्यायिक समीक्षा की अवधारणा कहाँ से लिया गया है? तो अमेरिका से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है, यूएसए से लिया गया है। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में क्या कहा जा रहा है कि अभिनव भारत का आयोजन किसके द्वारा किया गया था? तो अभिनव भारत वीर सावरकर से संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को बनाइए। सैंतालीस में कहा जा रहा है कि सोमपैंस जो है कहाँ की आदिवासी है? सोमपैंस, तो सोमपैंस जो है अंडमान निकोबार बंगाल की खाड़ी का द्वीप समूह है, जहाँ जो है महत्वपूर्ण आदिवासियों में सोमपैन, सेंटिलीज, जरावा और ओंग आदि जो लोग जनजाति रहते हैं। इसकी संख्या लगभग जो है दो सौ के पास होता है, और जबकि ओंग जनजाति की संख्या मात्र सौ ही रह गई है। तो सैमसन के लगभग जो है दो सौ संख्या है। तो यहाँ कहा जा रहा है कि अंडमान के, निकोबार के, लक्षद्वीप के, दादर के, तो नहीं, तो अंडमान निकोबार के एक में जब रहेगा वहाँ तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका सही जवाब हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अड़तालीस को देखेंगे। अड़तालीस में क्या कहा जा रहा है कि मिट्टी में खारापन एवं जो है मिट्टी में खराब खरापन एवं क्षारीयता की समस्या का क्या समाधान है? तो मिट्टी में जो है खरापन एवं क्षारीयता के जो है संबंध मतलब क्षारीयता की समस्या का समाधान क्या है? तो ऐसे के लिए मिट्टी को क्या करना पड़ता है, खेतों को जिप्सम में प्रयोग करते हैं। खेतों में जो है क्षारीयता की समस्या के लिए, क्षारीयता की समस्या के लिए जिप्सम का उपयोग करते हैं, समझे। तो और जो है जब मिट्टी में जो है खारापन आ जाए, यानी कि क्षारीय हो जाए मिट्टी, तो उसमें जिप्सम का प्रयोग कीजिएगा तो वो दूर हो जाएगा, लेकिन अम्लीयता आ जाएगा तो चूना लगा मिलाइएगा तो अम्लीयता आपका दूर हो जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जब क्षारीय रहेगा तो क्या मिलाइएगा, जिप्सम का प्रयोग कीजिएगा। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास, मेलेकाइट इनमें से किस धातु का खनिज है? तो मेलेकाइट जो है किस धातु का खनिज है? तो ये जो है तांबा का खनिज है, इसको ध्यान रखिएगा मेलेकाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में क्या कहा जा रहा है कि संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य का इस्तीफा किसे सौंपते हैं? तो ये जो है अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को सौंपते हैं। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य जो होते हैं वे अपना इस्तीफा किसको सौंपेंगे? तो राष्ट्रपति को सौंपेंगे। क्वेश्चन नंबर इक्यावन बनाइए। इक्यावन में क्या कहा जा रहा है कि संवृद्धि का जो है सबसे अच्छा मापदंड क्या है? तो संवृद्धि का जो है सबसे अच्छा मापदंड जो है औसत प्रति व्यक्ति आय है, इसको ध्यान रखिएगा, औसत प्रति व्यक्ति आय है। क्वेश्चन नंबर बावन को बनाइए। निम्नलिखित में से कौन सा जो है ग्रह सूर्य का एक परिक्रमण करने में सबसे अधिक समय लेता है? सूर्य का जो है सबसे अधिक परिक्रमा करने में कौन समय लेता है? तो शनि लेता है, इसको ध्यान रखिएगा। कौन लेता है? शनि लेता है। क्वेश्चन नंबर तिरपन को बताइए। तिरपन में क्या कहा जा रहा है कि कैट परीक्षा निम्नलिखित में से प्रवेश के लिए ली जाती है। कैट जो है परीक्षा किसके द्वारा लिया जाता है? तो आई I AIIMS में लिया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा, इसके द्वारा लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौवन को बनाइए। चौवन में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाओं को नहीं छूता है? तो छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाओं को कौन नहीं छूता है? पश्चिम बंगाल नहीं छूता है। कौन नहीं छूता है? पश्चिम बंगाल नहीं छूता है। क्वेश्चन नंबर पचपन को बनाइए। निम्नलिखित में से कौन सा शहर कस्बा अहमदाबाद से दूर है? तो अहमदाबाद से जो है अगर दूर की बात किया जाए तो कौन है? आइजोल है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन को बनाइए। कांगो प्रजातांत्रिक गणतांत्रिक गणतंत्र का कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र का प्रारंभिक नाम क्या था? कांगो का। तो कांगो का जो है प्रारंभिक नाम क्या था? तो जायरे था, इसको ध्यान रखिए। क्या था? जायरे था। क्वेश्चन नंबर संतावन को बनाइए। संतावन में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पावर स्टेशन चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है? तो कौन है? तो गांधी सागर परियोजना कहाँ है? चंबल घाटी, चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? गांधी सागर परियोजना। क्वेश्चन नंबर अंठावन को बनाइए। इटांगम्पी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये जो है कहाँ है? तो ये नागालैंड में है। इटांगम्पी जो है राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? नागालैंड में है। क्वेश्चन नंबर उनसठ को बनाइए। झरिया, रानीगंज, गिरिडीह, कोइरबा और छिंदवाड़ा नाम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये जो है किससे संबंधित है? तो ये जो है कोयला क्षेत्र से संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग साठ को देखेंगे। साठ में क्या कहा जा रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है पद सेलुलर फोन से संबंधित है? तो सेलुलर फोन से फोन से जो है कौन संबंधित है? तो जी एस एम संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। कौन है? G S M. Question number इकसठ को बनाइए। इकसठ में क्या कहा जा रहा है कि लोकसभा लोकसभा चुनाव में सर्वप्रथम सभी चुनाव क्षेत्रों में ईवीएम द्वारा मतदान संपन्न कब हुआ था? किस लोकसभा में जो है बारहवीं लोकसभा में या तेरहवीं में या चौदहवीं में या पंद्रहवीं में? तो कब शुरू हुआ था ईवीएम, ये बात पूछा जा रहा है। तो ये कब शुरू हुआ था? तो ये चौदहवीं लोकसभा से जो है शुरू हुआ था, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ को बनाएंगे। बासठ में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा कि मानव प्राकृतिक रूप में एक सामाजिक प्राणी है? तो किसने कहा? तो अरस्तु ने कहा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तिरसठ। तिरसठ में क्या कहा जा रहा है कि याचिका जैसे परम आदेश बंदी प्रतिरक्षण जारी किए जाते हैं, किसके द्वारा ये जारी किया जाता है? तो ये जो है किसके द्वारा? उच्च न्यायालय के द्वारा ये जारी किया जाता है, इसको ध्यान रखिए। किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो उच्च न्यायालय के द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अवशिष्ट अर्जन है? तो अवशिष्ट अर्जन कौन है? ब्याज है, बाकी सब नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पैंसठ को। सजग रहो आदर्श वाक्य किसका है? सजग रहो किसका आदर्श वाक्य है? तो स्काउट का, इसको ध्यान रखिए। किसका है? तो स्काउट का है। एक और आगे सजग रहो, इसका आदर्श वाक्य है स्काउट का, ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर छियासठ। छियासठ में क्या कहा जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के तत्कालिक कारण क्या था? तो आप लोग सब जानते हैं अठारह सौ सत्तावन के तत्कालिक कारण क्या था। चार चर्बी वाले कारतूस का उपयोग से ये लोग जो है झगड़ा झंझट होना शुरू हो गया था, विरोध शुरू हो गया था। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सड़सठ। निम्नलिखित में से कौन भारतीय लोक नृत्य नहीं है? भारतीय लोक नृत्य पूछा जा रहा है तो मोहिनीअट्टम क्या है? ये लोक नृत्य नहीं है भारतीय, समझे। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर, लोक नृत्य नहीं है, लोक नृत्य एक शैल है, शैली एक प्रकार का। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनसठ। उनसठ में क्या कहा जा रहा है कि नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो नोबेल पुरस्कार जो है पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? रविंद्रनाथ कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर जी थे। कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर जी थे, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर को बनाइए। उनहत्तर में क्या कहा जा रहा है कि I T D C का विस्तारित रूप क्या है? तो इसका पूरा नाम क्या होता है? Indian tourism development corporation. Indian tourism development corporation, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे कहा जा रहा है कि श्री हरिकोटदा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो श्री हरिकोटदा जो है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये अंतरिक्ष प्रक्षेपण कार्यक्रम के लिए प्रसिद्ध है, सब लोग जानते हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर को बनाइए। बाल बिहार का वाल्मीकि टाइगर प्रोजेक्ट कितने क्षेत्रों में विस्तृत है? तो कि बिहार का जो है वाल्मीकि टाइगर प्रोजेक्ट कितने क्षेत्रों में वर्ग किलोमीटर में फैला है पूछा जा रहा है। तो ये लगभग जो है नौ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला है। कितना? नौ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला है, इसको ध्यान रखिएगा। कितना? नौ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बहत्तर को। बहत्तर में क्या कहा जा रहा है कि भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस राज्य से संबंधित है? तो भीम बांध बिहार में कहाँ है? तो भीम बांध जो है कहाँ है? मुंगेर में, इसको ध्यान रखिए। कहाँ है? मुंगेर में है भीम बांध। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तिहत्तर। तिहत्तर में क्या कहा जा रहा है कि पाँच अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो पाँच अक्टूबर को जो है कौन दिवस मनाया जाता है? तो विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है, इसको ध्यान रखिए। कौन मनाया जाता है? विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर को बनाइए। निम्नलिखित में से जो है निम्न ताप पर पिंड किस प्रकार के विकिरण को छोड़ता है? तो एक कौन सा प्रकार का विकिरण छोड़ेगा? तो लंबी तरंग दैर्ध्य का विकिरण छोड़ने का काम करता है निम्न ताप पर कोई भी पिंड। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व आवश्यक है? तो इसके लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो जिरकोनियम बहुत आवश्यक है नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण के लिए जिरकोनियम। आगे देखेंगे, कहा जा रहा है कि धोने के सोडे के रासायनिक रूप में किस किस नाम से जाना जाता है? धोने के सोडे को रासायनिक रूप में किस नाम से जाना जाता है? तो धोने के सोडे को जो है हम लोग क्या बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर को बनाइए। एक जो है पारितंत्र में प्रथम प्राथमिक या प्रथम क्रम के उपभोक्ता को क्या कहते हैं? तो एक पारितंत्र में जो है प्राथमिक या प्रथम क्रम के उपभोक्ता को हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग जो है शाकाहारी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शाकाहारी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर को बनाइए। निम्नलिखित में से कौन सबसे शक्तिशाली उपचायक उपचायक कारक है? सबसे शक्तिशाली, तो सबसे शक्तिशाली इसमें से कौन है? पोटेशियम है, बाकी कोई शक्तिशाली यहाँ पे नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 79, दाब बढ़ने पर जो है किसी पदार्थ का क्वथनांक क्या हो जाता है? जब दाब बढ़ा दीजिएगा तो किसी पदार्थ का क्वथनांक क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 80 को बनाइए। 80 में क्या कहा जा रहा है कि एक उदासीन परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक से किसके द्वारा बंधे होते हैं? तो एक उदासीन परमाणु जो है इलेक्ट्रॉन नाभिक से जो है किसके द्वारा बंधे होते हैं? तो ये जो है स्थिर वैद्युत बल के रूप में बंधे होते हैं। किसमें? स्थिर विद्युत बल के रूप में बंधे होते हैं। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर इक्यासी। इक्यासी में क्या कहा जा रहा है? किसमें केंद्रक झिल्ली नहीं होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। किसमें केंद्रक झिल्ली नहीं होता है? तो मुनेरा में जो है केंद्रक झिल्ली नहीं होता है, इसको ध्यान रखिए। क्या हो जाएगा? मुनेरा। क्वेश्चन नंबर बिरासी को बनाइए। क्वासिक्योर किसकी कमी से होता है? तो ये जो है रोग किस कमी से होता है? तो ये जो है खाद में प्रोटीन की कमी से होता है। प्रोटीन बच्चों को नहीं खिलाइएगा तो क्या हो जाएगा? क्वासियोर कोर हो जाएगा। तो प्रोटीन खिलाना बहुत जरूरी है और अपने भी खाइए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तिरासी को, राज्यों में राष्ट्रपति शासन जो है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो जो राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो बताएंगे इसका क्या होगा जवाब। ये जो है तीन सौ छप्पन अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है। कब? तीन सौ छप्पन अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति शासन को लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौरासी को देखेंगे। चौरासी में क्या कहा जा रहा है कि न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार से तात्पर्य है। तो न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब क्या है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो उसका मतलब ये है कि पहली बार सीधे मामले की सुनवाई की योग्यता हो, पहली बार सीधे मामले की सुनवाई की योग्यता हो, उसे प्रारंभिक क्षेत्र का अधिकार कहा जाता है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पचासी, निर्णायक मत क्या है? थोड़ा और इसको डाउन किया जाए। निर्णायक मत क्या है ये पूछा जा रहा है। तो निर्णायक मत जो है जब दोनों पक्ष सहमत हो तब जो है निर्णायक मत दिया जाता है। जब दोनों सहमत हो, जहाँ पे जो है निर्णायक मत का उसका उपयोग किया जाता है, इसमें कोई फैसला आ जाए, समझे? अगर चार आदमी दोनों पक्ष में है तो अगर दोनों तो वोट बराबर है, लेकिन जब पांचवा आदमी डाल देगा तो क्या हो जाएगा? निर्णायक मत हो जाएगा, कोई आदमी जीत जाएगा, कोई आदमी हार जाएगा, उसी को निर्णायक मत बोला जाता है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर छियासी। छियासी में क्या कहा जा रहा है कि समाचार भारती क्या है? तो समाचार भारती जो है एक समाचार संस्था है, सब लोग जानते हैं। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सतासी, महासागरों में जो है उठने वाले ज्वार भट्टे का कारण क्या है? महासागरों में जो है उठने वाले ज्वार भट्टे का चंद्रमा का प्रभाव है, जिसके कारण जो है महासागर में ज्वार भट्टा उठता है, इसको ध्यान रखिएगा। किसे कारण? चंद्रमा के प्रभाव के कारण। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठासी। अट्ठासी में क्या कहा जा रहा है कि भारत में सर्व सर्वोत्तम श्रेणी का संगमरमर निम्नलिखित में से किस स्थान से प्राप्त होता है? तो जो सर्वोत्तम श्रेणी का संगमरमर है वो भारत में कहाँ से प्राप्त होता है? तो मकराना से। ध्यान रखिए कहाँ से? मकराना से मिलता है। क्वेश्चन नंबर 89, ओलंपिक शब्द ओलंपस से आया है, जो नाम है ओलंपस किसका नाम है ये पूछा जा रहा है। ओलंपिक शब्द ओलंपस से आया है मानते हैं तो, लेकिन उसका किसका नाम है ओलंपस? तो ओलंपस जो है एक पर्वत का नाम है, इसको ध्यान रखिए। किसका नाम है? पर्वत का नाम है ओलंपस। नेक्स्ट क्या कहा जा रहा है कि जुड़वा ओलिव शाखाओं से पार्श्व सफेद ध्रुवीय नक्शे के साथ हल्के पीले रंग का झंडा किसका है? तो इस प्रकार का झंडा पूछा जा रहा है किसका है? तो किसका है? स्काउट एवं गाइड्स आंदोलन का। किसका है? जुड़वा ओलिव शाखाओं में पार्श्वित सफेद ध्रुवीय नक्शे हल्के नीले रंग का झंडा किसका है? तो स्काउट एवं गाइड्स का, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, गुजर जो है किस राज्य से संबंधित है? गुजर किस राज्य से संबंधित है पूछा जा रहा है। तो गुजर जो है ये जम्मू कश्मीर से संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बानवे को बताइए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा किसके द्वारा लागू की गई थी? भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू किया गया था ये पूछा जा रहा है। तो किसके द्वारा लागू किया गया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा लागू किया गया था। किसके द्वारा? लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा अंग्रेजी शिक्षा लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर तिरानवे को बनाइए, व्यावसायिक बैंक सामान्यतः ब्याज नहीं देती। व्यावसायिक बैंक जो है किस पर ब्याज नहीं देता है? व्यावसायिक बैंक तो ये जो है किस पर ब्याज नहीं देता है? तो चालू जमा खाते पर जो है ब्याज नहीं देता है। जो भी व्यावसायिक बैंक होते हैं वो चालू जमा खाते पर ब्याज नहीं देता है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे को बताइए, कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक अपराधों से संबंधित है? तो आर्थिक अपराधों से संबंधित कौन है? तो कोफे पोसा है। कौन है? कोफे पोसा है, इसको ध्यान रखिएगा, ये आर्थिक अपराधों से संबंधित है, कोफे पोसा। आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंचानवे, मखाना शोध संस्थान पूछा जा रहा है कहाँ है? तो मखाना जो है शोध संस्थान ये कहाँ है? तो दरभंगा में है, इसको ध्यान रखिएगा। कहाँ है? दरभंगा में है। क्वेश्चन नंबर छियानवे को बताइए, कहा जा रहा है कि मरियाना खाई कहाँ है? तो मरियाना खाई जो है ये कहाँ है? तो महासागर के सबसे गहरा भाग है, वहीं पर स्थित है। कहाँ? महासागर का सबसे गहरा गहरा भाग है, वही वहीं पे मरियाना खाई है, इसको ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? महासागर के गहरे भाग में है।
आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर संतानवे को। संतानवे में क्या कहा जा रहा है कि पंचमार्क सिक्के सर्वाधिक रूप से किस धातु के बने थे? पंचमार्क जो सिक्के थे ये किसके बने थे सर्वाधिक? तो ये चांदी के बने थे पंचमार्क सिक्के, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे को बनाइए। वनस्पति घी यानी कि वेजिटेबल घी बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो वेजिटेबल घी बनाने के लिए हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया के द्वारा बनता है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे को बताइए। भारत में जो है स्वर्ण उत्पादन पर निम्नलिखित में से किस राज्य का लगभग एक अधिकार है? सबसे ज़्यादा ज़्यादा स्वर्ण कहाँ मिलता है? तो कर्नाटक में, उसको ध्यान रखिएगा, जो कि इसका एक अधिकार है, वहाँ पे मिलता है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सौ, निम्नलिखित में से जो है कौन पंजाब की सीमा पर स्थित नहीं है? तो पंजाब की सीमा पर कौन स्थित नहीं है पूछा जा रहा है, तो उत्तराखंड जो है पंजाब की सीमा पर स्थित नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, निम्नलिखित में से जो है कौन सुमेलित नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। कह रहा है कि कौन सुमेलित नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो देखिए संघीय समिति के जवाहरलाल नेहरू थे, सही है। प्रारूप समिति बी आर अंबेडकर, ये भी सही थे। संचालन समिति के एम मुंशी नहीं थे। राज्य के समिति जवाहरलाल नेहरू, तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कह रहा है कौन सुमेलित नहीं है, तो वही सुमेलित नहीं है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। एक सौ दो में क्या कहा जा रहा है कि दोहरा शासन नीति को किसने समाप्त किया था? तो दोहरा शासन नीति को जो है किसने समाप्त किया था, ये बात का पूछा जा रहा है। तो दोहरा शासन नीति जो है किसके द्वारा समाप्त किया गया था? तो लॉर्ड कैनिंग के द्वारा किया गया था समाप्त, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन को बनाइए। तीन में क्या कहा जा रहा है कि मरमगुआ बंदरगाह, मरमागुआ बंदरगाह से मुख्यतः निर्यात किया जाता है। किस चीज़ का निर्यात किया जाता है? तो अयस्क का निर्यात किया जाता है मरमगुआ बंदरगाह से। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चार को, काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो काली मिट्टी जो है ये कहाँ पाई जाती है? मध्य प्रदेश में पाई जाती है, महाराष्ट्र में, गुजरात में, या बिहार में, या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए काली मिट्टी के बारे में बताइए क्या होगा इसके आंसर। आप लोग कमेंट में फटाफट कमेंट कीजिए। तो काली मिट्टी जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं और इसको कपास की मिट्टी भी बोलते हैं। तथा यह मिट्टी महाराष्ट्र और गुजरात तथा मध्य प्रदेश में दक्कन के ट्रिप में फैला हुआ है। तो क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश। तो इनमें से क्या हो जाएगा? अधिक उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच में क्या कहा जा रहा है कि सांभर झील राजस्थान के निम्नलिखित नगरों से किससे निकटतम है? तो सांभर झील जो है खारे पानी की झील है जो कि भारत की विशालतम झील है। इसका कुल क्षेत्रफल अगर बात किया जाए तो दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर है। राजस्थान की राजधानी जयपुर के निकट पश्चिम में स्थित है। कहाँ है? जयपुर के निकट। आगे हम लोग बढ़ेंगे, पश्चिम में स्थित है जयपुर के। क्वेश्चन नंबर छः को बनाइए। संग्रहित का अर्थ क्या होता है? तो संग्रहित का अर्थ होता है कि शतपथ ब्राह्मण में तेरह रत्नियों का उल्लेख किया गया, जिसमें जो है संग्रहित भी एक संग्रहित सारथी का कोषाध्यक्ष होता था और संग्रहित राजकोष के नियंत्रता नियंत्रता को कहा जाता था। तो ध्यान रखिएगा संग्रहित का काम क्या था? कोषाध्यक्ष काम करता है संग्रहण करने का, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, कोषाध्यक्ष।
आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सारथी या इसको हम लोग कोषाध्यक्ष भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 107 को देखेंगे जो कि मैथमेटिक्स से है। देखिए हम लोग कोशिश करते हैं आपको बना दे, कैलकुलेशन यहाँ पे दिक्कत होता है। देखेंगे साथ में क्या कहता है, एक सौ पाँच का घन क्या है, तो एक सौ पाँच का घन कर लीजिएगा, जो आएगा आप वहीं आपका आंसर होगा। ये तो ईजी क्वेश्चन है, इसमें कोई ट्रिक और काम नहीं करेगा भैया, ठीक है ना। तो घन करना ही पड़ेगा आपको। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, भारत में सर्वप्रथम किस वर्ष जो है सोरान सोरानजी शाहपुर ने श्रमिकों की दुर्दशा की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित किया था? तो कब किया था? भारत में जो है सर्वप्रथम जो है सर्वप्रथम जो है भारत में सर्वप्रथम किस वर्ष सोरानजी शाहपुर में जो है सैनिकों श्रमिकों की दुर्दशा के लिए, श्रमिकों की जब दुर्दशा हो गया था तो इसको ओर ध्यान सरकार का आकर्षित कब किया गया था? अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था या अठारह सौ अस्सी में किया गया था, अठारह सौ पंचानवे में या उन्नीस सौ पाँच में किया गया था। तो कब किया गया था? तो ये जो है अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था, इसको ध्यान रखिए। कब किया गया था? अठारह सौ पचहत्तर में। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ को बनाइए। भारत में जो श्रम संघ का इतिहास किस वर्ष से शुरू होता है? तो श्रम संघ का जो है इतिहास जो भारत में कब से शुरू होता है? तो अठारह सौ नब्बे से शुरू होता है, इसको ध्यान रखिएगा। श्रम संघ का इतिहास अठारह सौ नब्बे से शुरू होता है। दस देखेंगे, दस में क्या कहा जा रहा है कि संचार के प्रभावी संचार के प्रभाव स्वरूप भारतीय समाज में किस मूल्य का आत्मसात है? स्वतंत्रवादी का है या धर्मनिरपेक्षवादी का है या समानतावादी का है या क्षेत्रवादी का है, या ई ऑप्शन दे रखा है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? तो क्या हो जाएगा? ये संचार प्रभाव स्वरूप जो है भारतीय समाज ने जो है किस मूल्य का आत्मसात किया था? न स्वतंत्रवादी का भी, न धर्मनिरपेक्ष का, न समानतावादी का, न क्षेत्रवादी का। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में क्या कहा जा रहा है कि भूमंडलीकरण, इसको और नीचे किया जाए, भूमंडलीकरण को आगे बढ़ाने वाले प्रमुख प्रेरक कौन कौन से हैं? तो भूमंडलीकरण को आगे बढ़ाने वाले प्रमुख प्रेरक पूछा जा रहा है, तो कौन कौन से प्रमुख प्रेरक? तो इसका जो है बाजार की खेती, बाजार की खोज, बहुराष्ट्रीय निवेश, प्रौद्योगिकी, नहीं नहीं ये सब नहीं। तो क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह। बारह जो कि मैथमेटिक्स से है, इसको कह रहा है कि इसमें कौन बदल दीजिएगा ताकि जो है बारह जाए। तो किसको किसको बदल दीजिएगा तो समीकरण जो है पुटअप सही हो जाए और उसका जो है इक्वल टू बराबर हो जाए। इसमें क्या होगा इसका आंसर? तो जो है क्या हो जाएगा, सात और पाँच को इधर उधर कीजिएगा, यानी कि सात के स्थान पर पाँच को और पाँच के स्थान पर सात को, तो क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग बनाइए। ये कह रहा है कि एक सौ इकतीस और ग्यारह, तो आगे नेक्स्ट क्या आएगा? एक सौ इकतीस और ग्यारह, तो आगे नेक्स्ट क्या आएगा? ग्यारह के क्यूब है, तो आगे नेक्स्ट क्या आएगा बताइए। तो तेरह का क्यूब देखिए, तेरह का क्यूब कीजिएगा तो क्या आएगा आपको बताइए, तेरह के इक्कीस सौ संतानवे, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ई ग्यारह का क्यूब है तो यहाँ पे तेरह का क्यूब कर देंगे तो इक्कीस सौ संतानवे आ जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह में क्या कहा जा रहा है कि आगे कौन सा अक्षर आएगा, समझे। तो आगे जो है माइनस टू चल रहा है, इसमें तो माइनस टू अंतर है, तो आगे कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, जेड सी माइनस टू अंतर है, जेड सी, जेड सी जो है और एक्स एफ, तो इसमें जो है माइनस टू है और इसमें जो है क्या है प्लस तीन है, दोनों अलग अलग चल रहा है। इसमें भी जो है भी और टी में जो है माइनस टू है और आई और एल में जो है प्लस तीन है। तो इसी तरह करेंगे, प्लस टू को बढ़ाएंगे तो आगे तो क्या आ जाएगा बताइए, माइनस टू को आगे बढ़ाएंगे तो आर आ जाएगा, एक को प्लस तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा ओ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को बनाइए। पंद्रह में क्या कहा जा रहा है कि इतना बराबर ट्रेन को इतना कोड में दिया गया है और तो पोल्ट को इतना दिया गया है, तो एस नाई को लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, लिख दीजिए आप लोग। तो इसको लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच ग्यारह चौदह आठ उन्नीस, पाँच ग्यारह चौदह आठ उन्नीस। कोड भाषा में लिखना इजी है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सोलह को बनाइए। सोलह में क्या कहा जा रहा है कि नीचे दिए गए विकल्प को ज्ञात कीजिए। तो ज्ञात कीजिएगा तो टू का इसका जो है स्क्वायर चल रहा है, ठीक है ना, यानी कि प्लस चार हो जा रहा है इसमें, और इसमें जो है कितना हो जा रहा है नौ हो जा रहा है, यानी कि तीन का स्क्वायर चल रहा है, आगे चार का स्क्वायर चल रहा है, पाँच का स्क्वायर चल रहा है, तो आगे क्या चलेगा छः का स्क्वायर चलेगा। तो छत्तीस जोड़िएगा दो सौ एक सौ दो में तो क्या हो जाएगा एक सौ अड़तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। रीजनिंग में देखना रहता है कौन क्या है, पैटर्न पकड़ना रहता है। आगे देखेंगे सत्रह में क्या कहता है, जे पी जी उन्नीस और पी एन जी इतना, तो टी आई एफ का मतलब क्या होगा। देखिए पी का मतलब जे पी जी, ठीक है ना, तो जे पी जी में जो है पी जे जी, तो पी का मतलब सोलह, जे का मतलब जो है क्या कर दिया है दस माइनस सात is equal to तीन और सोलह कितना कर दिया तो उन्नीस आ जा रहा है, ठीक। और आगे पी एन जी में क्या कर रहा है कि चौदह प्लस पी का मतलब चौदह प्लस सोलह माइनस सात, तो चौदह नौ तेईस, तेईस कर दिया तो टी आई एफ में अब इसको जोड़ दीजिए, टी का मतलब नौ टी आई एफ यानी कि आई को ले लिया है, माने टी आई एफ में आई को बिचला ना लेंगे, जे पी जी में पी लिए थे, इसमें एन लिए थे, और इसमें क्या लेंगे, इसमें आई ले लेंगे, तो आई का मतलब नौ और बीस प्लस छः यानी कि कितना हो जाएगा बीस माइनस छः तो चौदह यानी कि तेईस इसका आंसर आ जाएगा। संतुलन किया जाता है, देखिए इसको कैलकुलेटिव कीजिए, कर लीजिएगा आप लोग जो इसका कैलकुलेशन।
इसका जो है एक सौ अठारह को देखिए, एक सौ अठारह का जो है आप लोग कर लीजिएगा कैलकुलेशन, ये जो है हल्का है, सरलीकरण इसको कर लीजिएगा, क्या इसका आंसर आएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर जो है एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस में क्या कहा जा रहा है कि एक परीक्षा में पांच छात्रों का प्राप्तांक अंक बारह, चौदह, आठ, दस, सोलह है, तो छात्रों द्वारा प्राप्त औसत ज्ञात करना है। तो औसत ज्ञात करने के लिए बारह प्लस चौदह प्लस आठ प्लस दस प्लस सोलह बट्टा में पाँच is equal to बारह। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। बीस में क्या कहा जा रहा है, इसको और डाउन किया जाए। एक जो है मिश्रण है, पानी और दूध का अनुपात इतना है, मिश्रण बीस किलोग्राम में कितना पानी मिल, मिलाना होगा कि नए बनने वाले मिश्रण में पानी और दूध का अनुपात इतना हो जाए, समझे। तो ये जो है कुल मिश्रण कितना है बीस किलोग्राम है, उसमें जो है पानी कितना है दो अनुपात में है, यानी कि दो, देखिए बीस का दो बट्टा में पाँच करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो आ जाएगा आपको कितना बताइए बारह लीटर, यानी कि सॉरी बीस माइनस आठ is equal to कितना हो जाएगा बारह लीटर। आगे कहा जा रहा है तो अब जो है इतना अनुपात करने के लिए कितना पानी मिलाना होगा, तो इतना अनुपात करने के लिए हम लोग को कितना पानी पानी मिलाना होगा, तो चार किलो पानी मिला दीजिएगा तो आपको एक अनुपात एक। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, बना लीजिएगा। यानी कि क्या कीजिएगा, जो आठ आया तो आठ प्लस एक्स, ठीक है ना, बट्टे में बारह इक्वल टू वन अनुपात एक, तो आठ एक्स is equal to क्या हो जाएगा बारह, इधर ही चल जाएगा तो बारह हो जाएगा। तो एक्स is equal to क्या हो जाएगा, बारह में से आठ को हटाइएगा तो क्या हो जाएगा चार ना आएगा।
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind, जय भारत।